Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ, साइकोथेरेपिस्ट हूँ, हिप्नोथेरेपिस्ट हूँ और Kelkar Tuankar psychiatry nursing home Ghodbunder Thane में एज अ साइकेट्रिस्ट कई सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। आज हम पोस्टपार्टम मेंटल इलनेस या साइकेट्री इलनेस का नेक्स्ट वीडियो देखेंगे। आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। पहले वीडियो में मैंने पोस्टपार्टम डिप्रेशन के बारे में बात की थी, अभी मैं Postpartum Psychosis के बारे में बात करूंगी। तो जनरली देखा जाए तो Postpartum Psychosis यानी आफ्टर डिलीवरी कुछ फीमेल्स में साइकोसिस डेवलप होता है और ये साइकोसिस जो है ये जनरली आफ्टर डिलीवरी एक से दो हफ्तों में डेवलप होते होते वो छः महीने एक साल में भी हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि वो इमीडिएटली एक हफ्ते में या दो हफ्ते में हो, धीरे धीरे छः महीने में, साल भर कभी भी वो डेवलप हो सकता है। तो इसका भी रेट काफ़ी हाई है। इसमें हम जो भी रीजंस है, जैसे कॉजेज़ है, वो ऑलमोस्ट सिमिलर है, जैसे कि इमोशनल चेंजेस, हार्मोनल चेंजेस और जो स्ट्रेस है रिलेटेड टू फिजिकल चेंज, यानी जो ट्रॉमा है, जो डिलीवरी का जो ट्रॉमा है, जो चेंजेस हो रहे हैं डिलीवरी की वजह से, तो उसकी वजह से स्ट्रेस आ सकता है। या फिर घर में कुछ अगर प्रॉब्लम्स चल रहा है, फैमिली स्ट्रेस है, फाइनेंशियल स्ट्रेस है, तो इसकी वजह से स्ट्रेस बढ़ गया तो प्रॉब्लम हो सकता है। फिज़िकल प्रॉब्लम्स यानी मेडिकल प्रॉब्लम्स अगर है, जैसे डायबिटीज़ है, बीपी है, थायराइड है, तो इसकी वजह से भी साइकोसिस होने के चांसेस होते हैं। वो भी मेडिकली कहीं ना कहीं रिलेटेड है। आ, उसके साथ साथ अगर अल्कोहल है, ड्रग्स है, फीमेल्स के चल रहे हैं अगर लेना, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो ये थे कॉजेस जिसके वजह से हमको प्रॉब्लम्स Postpartum Psychosis हो सकता है। अब इसके लक्षण क्या है? तो जनरली जो लक्षण हमको मिलते हैं वो फर्स्ट जनरली जो मिलता है, यानी जो मैंने देखा है, उसमें होता है स्लीपलेसनेस। जनरली पेशेंट्स का नींद पहले उड़ जाता है, उसके साथ साथ वो अजीब अजीब हरकतें करने लगता है, नॉर्मल बिहेवियर दिखता है, अजीब अजीब बातें करने लगते हैं, इररिलेवेंट टॉकिंग दिखता है, शक करने लगते हैं वो, यानी आने वाले लोगों पे शक करना, रिलेटिव्स पे शक करना, मम्मी पे शक करना, हस्बैंड पे शक करना कि यह का, यहाँ का क्यों जा रहा है, वहाँ क्यों जा रहा है, इससे क्यों बात कर रहा है, बात कर रहा है तो मेरे बारे में ही बात कर रहा है, ऐसा शक उनको होने लगता है।
उसके साथ साथ वो आ, सोच उनकी गलत यानी अलग हो जाती है, जैसे कि वो सोच नहीं पाते हैं बराबर से, थॉट प्रोसेस डिस्टर्ब हो जाता है, इसलिए उनको ऐसा लगता है कि लोग मेरे अगेंस्ट हो गए हैं, मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, मेरे बच्चे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, या मेरा हस्बैंड मुझे छोड़ के चला जाएगा या मुझे मार डालेगा, ऐसे अजीब अजीब विचार आने लगते हैं उनके दिमाग में। उनको आवाज़ें सुनाई देती है, उन्हें ऐसा लगता है कि कोई मरे हुए लोग मेरे से बात कर रहे हैं, कोई ये वो लोग बात कर रहे हैं, वो लोग बात कर रहे हैं, ऐसा उनको लगता है। और वो फिर नींद में उसे उठ के एकदम से इधर उधर जाने लगते हैं, ये बुला रहा है, घर भी घर में भी हो तो दरवाज़ा खोल के बाहर जाते हैं कि मुझे वो बुला रहा है, मुझे देखना है कि क्या प्रॉब्लम है, वो मुझे आवाज़ दे रहा है। तो ऐसा वो हियरिंग वॉइसेस होता है जिसको हम हेलुसिनेशंस बोलते हैं। उसके साथ साथ स्लीपनेसेस तो मैंने पहले ही बोला, इरिटेशन बहुत होता है, हर चीज़ में चिढ़ना, अपने आप से बातें करना, या फिर एग्रेसिव हो जाना, खुद को तकलीफ़ देना या घर वालों को तकलीफ़ देना। और बच्चे के बारे में काफ़ी ऑब्सेसिव हो जाते हैं, वो किसी को हाथ नहीं लगाने देते, डाउट्स बहुत आते हैं उनके मन में, कहीं मेरा बच्चा मेरे से छीन ना ले कोई, या फिर मेरे से दूर ना कर दे कोई, तो इसलिए वो बच्चे को किसी को हाथ नहीं लगाने देते, उसके लिए झगड़ते हैं, सब कुछ खुद देखते हैं कि वो बच्चा ठीक से रह रहा है कि नहीं, उसके आगे पीछे रहते रहते वो खुद नींद भूल जाते हैं, और ये सब हमको लक्षण मिलते हैं। अब इसका जो ट्रीटमेंट है वो भी सेम ही है, जैसे कि मेडिसिन्स, इसमें ज़्यादातर 90 टू 95% ऐसा होता है कि पेशेंट को एडमिट करके ही ट्रीटमेंट करना पड़ता है, क्योंकि बहुत एग्रेसिव रहते हैं, वो घर छोड़ के जाने की कोशिश करते हैं, उनको समझता नहीं है कि ये प्रॉब्लम हो रहा है, उनको लगता है कि जो भी मेरे दिमाग में चल रहा है, जो मुझे आवाज़ें आ रही है वो सच है और सच में मेरे अगेंस्ट हो गए, और वो बहुत शकी हो जाते हैं और वो दवाई लेने के लिए मना करते हैं और बहुत प्रॉब्लम्स होते हैं उनके, इसलिए एडमिट ज़्यादातर करना ही पड़ता है। और एडमिट करके फिर उनको एंटीसाइकोटिक्स देने पड़ते हैं, स्लीप के लिए मेडिसिन देने पड़ती है और मूड स्टेबलाइजर्स देने पड़ते हैं, क्योंकि एग्रेसिव होते हैं, स्टेबिलिटी के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो ये सब मेडिसिन्स के साथ साथ कुछ फीमेल्स को ईसीटी की भी ज़रूरत पड़ती है, इसलिए यानी शॉक ट्रीटमेंट। तो ये सब चीज़ें दोनों करना ज़रूरी है। ज़्यादातर ऐसा देखा गया है कि आफ्टर डिलीवरी क्या होता है कि घर वालों का जो यानी घर वाले जो देखते हैं बर्ताव, उन्हें ऐसा लगता है कि कहीं भूत बाधा तो नहीं हो गई है, किसी ने जादू टोना तो नहीं कर दिया है, और वो बाकी की चीज़ें करते रहते हैं कि ये भगत के पास लेके जाओ, वो बाबा के पास लेके जाओ, और ये पूजा करो, वो पूजा करो, और इसमें ही वो टाइम गंवाते हैं।
और सही ट्रीटमेंट मिलती ही नहीं है। और काफ़ी फिर टाइम जाने के बाद जैसे वो धीरे धीरे बहुत बैड होने लगते हैं, ज़्यादा वो सिविरिटी बढ़ती है, तब फिर उन्हें कोई कहाँ से डॉक्टर बोलता है कि नहीं नहीं अभी वो मारने लगी है, घर से निकल जाती है बच्चे को लेके, तो नहीं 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 अभी आप डॉक्टर के पास जाओ। तो ऐसा हुआ है। तो इसलिए बाबा भगत से बेटर यानी जादू टोना ऐसा कुछ भी नहीं होता है। आ, ये सब साइकेट्री प्रॉब्लम है और जैसे मैंने कॉजेज़ भी बताया कि ये सब चेंजेस की वजह से होता है, तो इसका ट्रीटमेंट पूरा होता है, इससे वो लेडी पूरी स्टेबल हो जाएगी, अपने बच्चे की तरफ ध्यान देगी और ख़ुद भी वापस लाइफ में खड़े होगी। तो इसलिए इसका ट्रीटमेंट ठीक से करना बहुत ज़रूरी है। तो ये थी Postpartum Psychosis के बारे में जानकारी। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने के लिए मदद कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मानसिक बीमारियों के बारे में सही जानकारी पहुंचे और उनकी गलतफहमी दूर हो। आपको अगर इसके बारे में कोई भी जानकारी चाहिए हो तो आप हमारे Kelkar Tudankar psychiatry nursing home में कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा कांटेक्ट नंबर है nine five zero three three zero nine six one nine. नमस्ते।